In the name of Allah the most gracious the most merciful. अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है कंट्रोल ऑफ ब्रीथिंग, यानी ब्रीथिंग जो है वो Voluntary है या involuntary है। Voluntary वो एक्शंस होते हैं जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, जो हम कंट्रोल कर पाते हैं वो सारे एक्शन Voluntary है, और जो हम कंट्रोल नहीं कर पाते वो involuntary है। जैसे हमने स्केलेटल मसल का पढ़ा था कि ये हम क्या करते हैं, वॉलंटियरली अगर हम चाहे तो इससे काम करवा सकते हैं, तो ये Voluntary है। यानी, अ, कुछ ऐसे काम है जैसे हमारे दिल का धड़कना, अब उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, तो हार्ट बीट या रेट हमारे लिए क्या है, involuntary है। सेम इसी तरह ब्रीथिंग क्या है, तो ब्रीथिंग के डिस्कशन के लिए इसलिए हम खड़े हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा मसला है। इसको हम ऐसे भी नहीं कह सकते कि टोटली involuntary है, अगरचे involuntary है मोस्ट ऑफ द केसेस में जब हम ब्रीथिंग लेते हैं, जैसे हम सोए हुए हैं तो हम फिर भी ब्रीथिंग करते हैं, इसका मतलब है कि ब्रीथिंग involuntary है। लेकिन इसमें up to some extent breathing जो है वो Voluntary भी है। हम इसको ऐसे कहेंगे, नॉर्मली ब्रीथिंग इज involuntary. जो नॉर्मल ब्रीथिंग है, कभी-कभी हम काम करते हैं और हमें पता भी नहीं होता कि हम ब्रीथिंग करते हैं कि नहीं करते, यानी जो नॉर्मल ब्रीथिंग है वो involuntary है, वो हमारे विल में नहीं है, हमारे कंट्रोल में नहीं है। However some voluntary control is possible, लेकिन कुछ Voluntary कंट्रोल भी इसमें पॉसिबल है। अब ये जो Voluntary कंट्रोल इसमें पॉसिबल है, पहले हम इसको पढ़ते हैं कि अप टू सम एक्सटेंट ये कैसे Voluntary है। तो लाइक फॉर एग्जांपल, अगर हम क्या करते हैं, हम फोर्सफुली ब्रीथिंग लेते हैं, एक तो नॉर्मल ब्रीथिंग हो गया, एक में ज़बरदस्ती ब्रीथिंग, ज़्यादा डीप ब्रीथ लेता हूँ, फोर्सफुली लेता हूँ, जल्दी जल्दी लेता हूँ, तो ये सारा क्या है, ये मेरे कंट्रोल में है, मैं जितना डीप करूँ उतना कर सकता हूँ। तो ये फोर्सफुल ब्रीथिंग जब मैं करवाता हूँ, या जो स्पीकिंग जो मैं बोलता हूँ, अ, जो बोलना है, अगर मैं इसको रोकूँ या बोलने के दौरान जो, अ, रिस्प-, अ, ब्रीथिंग का रेट चेंज होता है, डेप्थ चेंज होता है, ख़ास अंदाज से निकलता है, तो मेरे कंट्रोल में है। ऐसे सिंगिंग में जो सिंगर है वो ख़ास आवाज़ को ऐसे, अ, तर्ज में बना देता है। स्नीजिंग या फिर कफिंग में हम अपने इस, अ, अ, ब्रीथिंग को कंट्रोल करते हैं, तो ये अप टू सम एक्सटेंट हो गया। लेकिन जो मेजर पोर्शन है ब्रीथिंग का वो अगेन क्या है, involuntary है। लाइक फॉर एग्जांपल, अभी involuntary कंट्रोल हम पढ़ेंगे। जो Voluntary कंट्रोल है उसके लिए ख़ास ब्रीथिंग सेंटर नहीं है, यानी ब्रेन में उसके लिए ख़ास ब्रीथिंग सेंटर नहीं है, लेकिन ब्रेन का जो मेन पार्ट है जिसको आपने सेरेब्रल कहा था, तो उस सेरेब्रल हेमिस्फीयर में क्या होता है, इसके लिए इम्पल्स जनरेट होता है। जो ब्रेन का मेन पार्ट है यहाँ पे सेरेब्रल हेमिस्फीयर में इम्पल्स जनरेट होगा, किसके लिए? Voluntary के लिए, जो हम सोच रहे हैं कि हम ऐसा करना चाहते हैं, हम सिंगिंग करना चाहते हैं, हम आवाज़ को एक ख़ास तर्ज में निकालना चाहते हैं, या हम ब्रीथिंग को डीप करना चाहते हैं, तो उसके लिए इम्पल्स कहाँ पे जनरेट होगा, ये आपने याद रखना है हेमिस्फेयर में, जो सेरेब्रल हेमिस्फेयर है। और यही इम्पल्स दोबारा आएगा कहाँ पे, जहाँ पे सेंटर है, ब्रीथिंग सेंटर है, ब्रीथिंग सेंटर मेडुला ओब्लांगेटा, जो हाइंड ब्रेन है उसके मेडुला ओब्लांगेटा में ब्रीथिंग सेंटर है, तो ये उसको पैगाम देगा और फिर ब्रीथिंग सेंटर अगेन कैसे कंट्रोल करता है अभी हम मैकेनिज्म में पढ़ेंगे कि involuntary में ब्रीथिंग सेंटर क्या करता है। लेकिन ब्रीथिंग सेंटर कहाँ पे है, मेडुला ओब्लांगेटा में। और जो हमने वॉलंटियरली वॉलंटली जो अपने सोच के मुताबिक हम अगर ब्रीथिंग में चेंज करवाना चाहते हैं तो उसके लिए हम सोचते हैं, और ये काम कहाँ पे होता है, सेरेब्रल हेमिस्फीयर में, जहाँ से फिर ये कहाँ पे जाएगा, ब्रीथिंग सेंटर में, और ब्रीथिंग सेंटर के बाद डायफ्राम और <clears throat> जो इंटरकॉस्टल मसल है वहाँ तक पैगाम पहुँचेगा। तो ये जो छोटा सा पार्ट था ये तो Voluntary कंट्रोल का था। अब involuntary का सोचो कि involuntary क्या है, तो involuntary वो एक्शंस है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, और ब्रीथिंग का मेजर पोर्शन, अब आप सांस कब तक बंद रख सकते हो, नहीं रख सकते, फिर तो एक एक्सटेंट तक तो आपके Voluntary कंट्रोल है, लेकिन उसके बाद involuntary स्टार्ट होता है। तो responsible for our automatic everyday breathing, जो हम ऑटोमेटिक एवरीडे ब्रीथिंग करते हैं ये involuntary है। ये तो मैंने आपको एग्जांपल दे दिया कि आप सोए हुए हैं तो फिर भी आप ब्रीथिंग कर, करते हो, इसका रीज़न ये है कि ये involuntary है। Respiratory centre present in medulla oblongata, जो हाइंड ब्रेन है ये जो रेड कलर में है इसके अंदर रिस्पायरेटरी या ब्रीथिंग सेंटर है और ये मेडुला ओब्लांगेटा है। This centre has two part. अब ये आपने एमसीक्यूज के लिए याद रखना है कि जो ब्रीथिंग सेंटर है उसके दो पोर्शन है, एक इंस्पायरेटरी सेंटर उसके अंदर अलग है, यानी एक साइड उसका इंस्पायरेटरी सेंटर है और बाकी दो साइड एक्सपायरेटरी सेंटर है। इंस्पायरेटरी जो इंस्पायरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो इनहेलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो क्या है, वेंट्रल पोर्शन है। आगे वाला जो पोर्शन होता है बिली की तरफ, वो क्या होता है हमेशा वेंट्रल, और जो बैक की तरफ होता है वो डार्सल, और ये जो साइड की तरफ होता है ये लेटरल। तो इस केस में अगर हम ये ऑर्गन ले लें मेडुला ओब्लांगेटा, तो इसमें जो रिस्पायरेटरी सेंटर है उसका जो सामने वाला पार्ट है, चेस्ट की तरफ जो पार्ट है वेंट्रल पार्ट, वो वेंट्रल पोर्शन क्या है, regulate the rate and depth of inhalation. क्योंकि इंस्पायरेटरी सेंटर है तो ये इनहेलेशन के रेट और डेप्थ को कंट्रोल करता है। और ये कौन है, तो आप ऐसे इसको या याद रखो कि जो इंस्पायरेटरी है उसके लिए वेंट्रल पोर्शन है। ऐसे फोर लिखो ना, फोर ऐसे फोर लिखो रोमन में। तो इंस्पायरेटरी के लिए वेंट्रल पोर्शन है किसका, इंस्पायरेटरी सेंटर का, ब्रीथिंग सेंटर का। फिर एक एक्सपायरेटरी सेंटर है जिसका डार्सल एंड लेटरल पोर्शन जो है it inhibit inhalation and stimulate exhalation. Expiratory किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? एक्सहेलेशन के लिए। तो इसमें दो पोर्शन है, एक डार्सल और दूसरा लेटरल। और ये जो डार्सल और लेटरल है, ये डार्सल और जो लेटरल है ये किसके लिए है? ये एक्सपायरेशन के लिए है या एक्सहेलेशन के लिए है। ये दोनों डार्सल और लेटरल। और जो आपका वेंट्रल है वो आपके लिए इनहेलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये भी आसान हो गया कि ब्रीथिंग सेंटर के दो पार्ट्स है, एक वो वाला पोर्शन जो वेंट्रली है और जो इनहेलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और एक वो जो डार्सली है और जो लेटरली है। डार्सल और लेटरल पोर्शन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? एक्सहेलेशन के लिए। अब ये जो involuntary है ये होता कैसे है, तो इसके लिए कौन सा मैकेनिज्म है? ये मैकेनिज्म ऑफ involuntary कंट्रोल है। आपके पेपर में आता है मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, वो अलग क्वेश्चन है, नेक्स्ट इसके बाद हम डिस्कस करेंगे, जिसमें काफ़ी सारा डिटेल है। यह मैकेनिज्म किसका बताया जा रहा है? Involuntary कंट्रोल का, यानी दिमाग जो involuntary हमें नहीं बताता और ख़ुद से ये काम ऑटोमेटिकली हो रहा है, तो कुछ तो मैकेनिज्म बैकग्राउंड में होगा। तो वो मैकेनिज्म क्या है? तो वो मैकेनिज्म ये है कि ब्रीथिंग सेंटर का तो हमें पता है कि ये हाइंड ब्रेन में है। तो होता क्या है, the breathing centre communicate with, ये ब्रीथिंग सेंटर कम्युनिकेट करेगा कहाँ से? लंग्स के साथ। लंग्स के जो दो एक्सेसरी आर्गन हैं जो ब्रीथिंग में मदद करता है, एक है डायफ्राम और दूसरा है इंटरकॉस्टल मसल। तो ये कम्युनिकेट करेगा इंटरकॉस्टल मसल के साथ और डायफ्राम के साथ। इंटरकॉस्टल मसल के साथ ये किस चीज़ के थ्रू कनेक्ट होगा? इंटरकॉस्टल नर्व्स, जो वहाँ से नर्वस सप्लाई है नर्व्स का, तो उसके थ्रू ये वहाँ कम्युनिकेट करेगा और उसको कंट्रैक्ट करवाएगा ब्रीथिंग के लिए। और जो डायफ्राम है उससे किसके थ्रू कम्युनिकेट करेगा? फ्रीनिक नर्व्स के थ्रू। तो ये दो नर्व्स के नाम आपने याद रखना है कि आपका जो रिस्पायरेटरी सेंटर है ब्रेन के अंदर मेडुला ऑब्लांगेटा में, वो कैसे कम्युनिकेट करता है चेस्ट के साथ। तो दो, एक फ्रीनिक नर्व्स जो सीधा डायफ्राम में जाएगा और दूसरा जो है वो इंटरकॉस्टल नर्व्स जो इंटरकॉस्टल मसल में जाएगा। ये तो मेन मैकेनिज्म है कि ऐसे ब्रेन से ब्रीथिंग सेंटर को लगा के तेज़ करना है, स्लो करना है, ऑटोमेटिकली जो होता है। कभी-कभी नींद में आप हो और आपकी सांस की रफ्तार तेज़ हो जाती है, कम हो जाती है, तो ऐसे में भी इसके लिए एक मैकेनिज्म है जो बॉडी के डिमांड के मुताबिक उसको ज़्यादा और कम करेगा। आप एक्सरसाइज स्टार्ट करते हो, आप नहीं चाहते कि मेरा ब्रीथिंग रेट बढ़ जाए, लेकिन ख़ुद ब खुद बढ़ जाता है, क्योंकि ब्रीथिंग सेंटर को लगता है कि कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो गया, अब इसको वॉश आउट करना है, तो वो इन नर्व्स के ज़रिए इस मसल के साथ जो कि डायफ्राम की शक्ल में है या इंटरकॉस्टल मसल के फॉर्म में है, उसके साथ कम्युनिकेट करता है। इसके अलावा ये आपने एमसीक्यूज़ के लिए याद रखना है कि कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन जो है वो भी डिपेंड करता है। थोड़ा सा इतना सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन अगर आप ऑक्सीजन के लेवल को बहुत ज़्यादा कम करते हो तो उस जगह में भी कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ेगा और जो आपका ब्रीथिंग रेट है वो ज़्यादा होगा। कहते हैं कि अगर आप 20 परसेंट इसमें ड्रॉप करोगे concentration of oxygen, minor influence है, अगर आप 20 परसेंट ऑक्सीजन के कंसंट्रेशन में डिक्रीज करोगे तो उस जगह में बंदे का जो ब्रीथिंग रेट है वो डबल हो जाएगा। तो अगर 20 परसेंट किसी एरिया में, जैसे आप बहुत ऊंचे पहाड़ में चले गए और वहाँ ऑक्सीजन की डिफिशिएंसी है, और अगर वो 20 परसेंट कम हुआ तो आपका ब्रीथिंग रेट डबल हो जाएगा। और अगर ऐसे में करो कि 40 परसेंट होगा तो फिर क्या होगा, तो ऐसे डबल डबल होता है हर 20 परसेंट के लिए आपका रिस्पायरेटरी रेट। तो ऑक्सीजन का भी इसके ऊपर इफेक्ट है। हमने आज के लेक्चर में आपको पढ़ाया कि जो ब्रीथिंग का कंट्रोल है वो involuntary है नॉर्मली, लेकिन अप टू सम एक्सटेंट हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे मैं अभी बातें कर रहा हूँ तो मैं अपने सांस को एक ख़ास अंदाज में करवा रहा हूँ, तो ये क्या है, ये उसका Voluntary पोर्शन है। Voluntary के लिए दिमाग के अंदर सेरेब्रल हेमिस्फीयर में इम्पल्स जनरेट होता है, जो कि बाद में कहाँ पे चला जाता है, मेडुला ओब्लांगेटा में, जो कि हाइंड ब्रेन में पीछे की तरफ है और वो ब्रीथिंग सेंटर है हाइंड मेडुला ओब्लांगेटा के अंदर। उस ब्रीथिंग वो जो ब्रीथिंग सेंटर है वो मेनली किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, involuntary के लिए। Involuntary कंट्रोल जो है वो डे टू डे लाइफ में जितना हम इनहेलेशन एक्सहेलेशन करते हैं ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये क्या है, involuntary है। अब ये जो involuntary है तो इसके लिए भी एक मैकेनिज्म होगा। एक तो आपने याद रखना है कि इसके लिए जो सेंटर है वो कहाँ पे है, वो हाइंड ब्रेन में मेडुला ओब्लांगेटा के अंदर ब्रीथिंग सेंटर है, जिसके दो पोर्शन है। एक वो पोर्शन जो इनहेलेशन के लिए है और दूसरा वो पोर्शन जो एक्सहेलेशन के लिए है। इनहेलेशन के लिए जो पोर्शन है उसका नाम क्या है, वेंट्रल पोर्शन। ब्रीथिंग सेंटर का जो वेंट्रल पोर्शन है, वेंट्रल पार्ट है, वो किसके लिए है, वेंट्रल हमें पता है कि सामने वाला और डार्सल पीछे वाला। तो जो वेंट्रल पार्ट है इंस्पायरेशन के लिए और जो डार्सल और लेटरल पार्ट है वो आपके साथ एक्सपायरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। फिर हमने इसका थोड़ा सा मैकेनिज्म पढ़ा कि इम्पल्स यहाँ पे जनरेट होगा, जो जो भी बात हो कि तेज़ करना है, कम करना है, नॉर्मल करवाना है, और ये कम्युनिकेट करेगा चेस्ट वॉल के साथ। चेस्ट में जो डायफ्राम और चेस्ट के सॉरी एब्डामिन और चेस्ट के दरमियान जो डायफ्राम है वहाँ तक फ्रीनिक नर्व्स पैगाम लेके जाएगा और जो रिब्स के दरमियान इंटरकॉस्टल मसल्स है जो कि कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का काम करता है। मैकेनिज्म में हम आगे फिर नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि कैसे ये रिब केज को उठाता है और नीचे करता है, यानी सांस लेने में मददगार वाले जो मसल है वहाँ तक पैगाम पहुँचाया जाता है ब्रीथिंग सेंटर से through phrenic nerves and intercostal muscle. Hope ये लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।